श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 24 अगस्त को भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, प्रदोष की तिथि है और बुधवार है। यदि आपके घर में क्लेश ज़्यादा है, यानी कि पति पत्नी में लड़ाई है, अनबन है, सास बहू में अनबन है, पिता पुत्र में अनबन है, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। बहुत ही आसान सा उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। देखिए, हो सके तो इस उपाय को आपको प्रदोष काल में करना चाहिए। प्रदोष काल का जो समय रहेगा वो शाम को छह बजकर बावन मिनट से रात्रि में नौ बजकर चार मिनट तक रहेगा। इस अवधि में अगर आप ये पूजा करते हैं, क्योंकि भगवान शिव के शिवलिंग में साक्षात भगवान शिव का वास प्रदोष के दिन प्रदोष काल में ही होता है, तो इस समय करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। देखिए, करना क्या है, देखिए आपको सात बेलपत्र लेने हैं और कच्चा सूत लेना है और साथ में लेना है लाल चंदन। अगर लाल चंदन नहीं है तो थोड़ा सा गुड़ ले लें, गुड़ में थोड़ा सा जल मिला लें या गंगा जल हो तो गंगा जल मिला लें, थोड़ा सा ही मिलाना है, वो ले लें, ठीक है। अब आप बिल्कुल इस उपाय को ध्यान से सुनना। आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है और सबसे पहले जहाँ पर नंदी जी का पैर उठा हुआ रहता है ना, वहाँ पर उस साइड में आपको बैठना है, ठीक है, बैठना है। और वो जो सात बेलपत्र आप लेकर के आए हैं ना, उन्हें आपको एक के ऊपर एक रख लेना है, ठीक है। अब ये जो सात बेलपत्र की जो नीचे वाली ये जो डंडी है ना, इसमें आपको ये कच्चा सूत लपेट लेना है। कच्चा सूत लपेटते हुए आपकी गोत्र बोलना है, मेरे घर में जो भी क्लेश है वो खत्म हो जाए, पति पत्नी में बनने लग जाए, सास बहू में बनने लग जाए, पिता पुत्र में बनने लग जाए। इस प्रकार से शुभ भावों के साथ आपको ये कच्चा सूत लपेटना है। और उसके बाद क्या करना है, आपको हर एक बेलपत्र पर आपको आपकी अनामिका उंगली से, यानी कि सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है ना, उस अनामिका उंगली से आपको लाल चंदन की टिकी हर एक बेलपत्र पर आपको लगा देना है। ऊपर वाली पत्ती पर आपको लगा लेना है। और उसके बाद ये जो बेलपत्र है, देखिए लाल चंदन नहीं है तो फिर आप गुड़ लगा दें। सातों पत्तियों पर आपको टिकी लगानी है। और अब ये जो बेलपत्र है ये आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है। ध्यान रखिए, शिवलिंग पर जैसे ही अर्पित करेंगे ना, तो जो डंडी रहेगी वो जलाधारी की साइड होनी चाहिए और चिकनी वाली जो साइड है वो महादेव को स्पर्श होनी चाहिए। तो बस इस प्रकार से ये सुंदर सा उपाय आपको करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।